बोड़ी बोड़ी आज हम minimum spanning tree का topic discuss करते हैं minimum spanning tree graph के अंदर से आप the trees generate करते हैं वो उसका topic है और उसमें minimum spanning tree का मतलब यह है कि वो tree जो कम से कम weight रखती हो span का मतलब बतर traverse करना that is एक node से दूसरा node तक move करना ठीक है तो अगर हम बात करें graph की तो graph के अंदर से बहुत सारी trees निकल सकती हैं यह जिसके हम graph के अंदर पूरे graph में से चोटे-चोटे parts को अगर हम traverse करें छोटे-चोटे parts में एक node से दूसरा node तक जाएं तो वह उसा पांस को अगर हम node करें तो उन ट्रीज बना सकते हैं इसके हिसाब से अगर हम यहाँ पे छोटी क्वेडिश चेक करें यह हमारे पास एक वेडिट्र ग्राफ है अन्डारेक्टेड वेडिट्र ग्राफ ठीक है इसमें आप देख सकते हैं कि पांच नोड्स हैं और पांचो नोड्स को वेडि नबाच नोड्स के जो edges connected है उन सबके weights given है इस particular graph के अंदर से भी हम spanning trees निकाल सकते हैं सबसे पहले तो हम निकालेंगे इसमें से spanning tree और spanning tree का मतलब क्या है कि आपके पास traverse करने का तरीका ठीक है तो हम ने पहले तो निकालनी है spanning trees कि क्या इसमें से कितनी spanning trees बन सकती है और फिर उसमें से हम जो है वो minimum निकाल लेंगे अब for example tree number one हम check कर सकते हैं यह हमारी एक spanning tree है ठीक है इस spanning tree का weight अगर हम check करें तो 74 बनता है फिर हमारे पास एक दूसरी spanning tree है इस spanning tree का जो weight है वो हमारे पास 71 है और यह मर बातीस त्री spanning tree है इस spanning tree का जो weight है वो बनता है 72 अब इन तीनों में से यू तीन तो होगी spanning trees तो इन तीनों में से minimum spanning tree कौन सी है वो है 71 weight वाली यानिके tree number two tree number two जो है वो minimum spanning tree है यानिके कम से कम weighted graph कम से कम जो इसकी spanning वा weight है वो सबसे कम है सबसे minimum है ठीक है और minimum spanning tree की एक और important बात किया है कि वो आपके vertices जो है उनको आप count करें उसके edges हैं उससे एक कम होंगे मतलब यहाँ पर 5 vertices है या nodes 5 vertices या nodes है तो जो edges हैं वो 4 होने चाहिए and minus 1 edges होने चाहिए तो तीनों spanning trees के अंदर 4 edges है ठीक है और MST कौन सी MST या minimum spanning tree कौन सी बनी जिसका weight का सबसे minimum हुआ वो बना minimum spanning tree so that's it thank you can't be subscribe and like the video thank you very much